हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी यूज़फुल टिप्स लेके आई हूँ जिससे हमारे जो मुश्किल काम है वो आसान होंगे, साथ ही साथ हमारे डेली हो रहे खर्चे को भी हम कम कर सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमेशा की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा। इस तरह के जो चश्मे वाले बॉक्स होते हैं ये हमारे पास अक्सर पड़े होते हैं, या तो बुज़ुर्ग लोग जो चश्मा लगाते हैं तो उनका भी बॉक्स ऐसे ही पड़ा होता है। जब नंबर बढ़ जाते हैं तो जो पुराना बॉक्स रहता है वो भी ऐसे पड़ा होता है। तो इसका हम अलग अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैं एक तरीका आपको यहाँ बता रही हूँ इस वीडियो में। आप क्या कर सकते हो, जैसे कि हमारे पास मेकअप का सामान होता है, हमें कहीं बाहर जाना होता है घूमने के लिए या फिर कोई शादी में, तब हम देखिए इस तरह से मेकअप का सामान इसमें रख सकते हैं। इससे ये होता है कि जब भी हम पर्स में रखेंगे तो हमारे पर्स में बहुत से ऐसे इम्पोर्टेंट सामान होते हैं, उनके साथ आप ये रख सकते हो। तो यहाँ देखिए मेरे जो भी मेकअप का सामान है वो मैं इसमें डाल दी हूँ। तो चलिए अब हमें इसको कहीं पर भी रखना हो, जैसे कि पर्स में, तो एक ही जगह पे ये मेकअप आ जाएगा। तो एक छोटा सा तरीका है लेकिन बहुत ही काम का है। फ्रेंड्स, इस तरह के बॉक्स को आप चाहे तो सूटकेस में या फिर बड़े बैग में, कपड़ों के साथ में कहीं पर भी इसको रखोगे तो आपको बहुत ही कंफर्ट लगेगा। तो है ना, बहुत ही यूज़फुल। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ हमारा अगला यूज़फुल टिप्स होगा देखिए पनीर को लेकर। पनीर हम जब भी ख़रीदते हैं तो हमें टाइम नहीं मिल पाता है उसको यूज़ करने के लिए। हम क्या करते हैं, मंगा तो लेते हैं लेकिन उसका हम यूज़ करते हैं एक दो दिन बाद में। तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो इसके लिए आप देखिए क्या करिएगा, जब भी आप पनीर लाए तो अच्छे से पहले धो लीजिएगा, क्योंकि एक चिकनापन आ जाता है पनीर में। तो सबसे पहले आपको पनीर को धो लेना है, फिर इसको कट करके फ्राई करना है। इससे पनीर की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और स्वाद बनती है, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इससे फ्रेंड्स होता क्या है कि पनीर का जो कच्चापन रहता है वो भी निकल जाता है। अगर पनीर लाने में दो तीन दिन ज़्यादा हो चुके हैं तो उससे भी जो एक स्मेल होती है वो भी नहीं रहेगी। तो इस तरह से हम क्या है पनीर की सब्ज़ी बनाएंगे या फिर कोई भी सब्ज़ी हम बना सकते हैं, मटर पनीर, शाही पनीर, बहुत सी पनीर की सब्ज़ियाँ बनती है। हम इसको बनाने में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं पनीर को। तो आप इस तरह से करिएगा, बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेगा। तो आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला यूज़फुल मेरा टिप्स होगा देखिए मिक्सी को लेकर। मिक्सी क्या होता है फ्रेंड्स, जब भी हम साफ़ तो कर लेते हैं लेकिन जो अंदर का ये साइड होता है उसको हम साफ़ नहीं कर पाते हैं। क्यों नहीं कर पाते हैं? क्योंकि इसमें अलग-अलग इस तरह से खरोंच बने होते हैं और इसको साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो चलिए आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताती हूँ जिससे क्या है कि आप आसानी से इस तरह के सफाई कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने एक ले लिया है लकड़ी का चम्मच, इसकी जगह पे आप स्टील वाला चम्मच भी ले सकती हो। अब यहाँ हमें एक कॉटन चाहिए, आप चाहे तो कोई भी कॉटन का कपड़ा भी लगा सकते हो, कोई वेस्ट कपड़ा, और अच्छे से इसको धागे से बांध लीजिए। तो ये हमारा एक छोटा सा टूल बनके तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बता दें कि आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो। जहाँ से भी देख रहे हो, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। अब देखिए यहाँ मैंने थोड़ा कॉटन और लगाया है ताकि क्या है कि ये थोड़ा मोटा बन जाए। अगर ये पतला रहेगा तो सफाई करने में हमें दिक्कत होगी। तो जितना भी आपको चाहिए उसके हिसाब से आप कॉटन ले लीजिए और अच्छे से इसको एक टूल की तरह बना लीजिए। फ्रेंड्स, आप वीडियो तो देखते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो, ना ही कमेंट करते हो, तो प्लीज़ आप वीडियो देखें तो लाइक ज़रूर कर दें। मुझे लाइक करने से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपके एक लाइक करने से मेरा वीडियो भी क्या है सक्सेस होता है। मुझे अच्छा लगता है वीडियो और अच्छा अच्छा बनाने के लिए। और आप किस तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं आपके पसंद की तरह ही वीडियो बनाऊं। यहाँ देखिए मैंने थोड़ा सा एक कटोरी में पानी ले लिया है और अब देखिए इसको हम करेंगे डीप, ताकि क्या है ये कोलगेट जो हमने लगाया है वो अच्छे से फैल जाए इस ट्यूल के ऊपर। ज़्यादा आप पानी नहीं लगाना है, नहीं तो इतना अच्छा वो काम नहीं करेगा। तो चलिए अब जो हार्ड क्लीनिंग होती है इसको हम आसानी से नहीं साफ़ करते, तो इससे हम आसानी से देखिए साफ़ कर सकते हैं और ये देखिए अंदर तक चला जाता है। तो इस तरह का जो पतला कोई भी होता है उससे हम आसानी से साफ़ कर सकते हैं। आप चाहे तो स्टील का चम्मच भी ले सकते हो, कांटा वाला भी ले सकते हो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो देखिए ये कितना बढ़िया तरीके से साफ़ हो रहा है। हमारी अंगुली देखिए नहीं पहुंचती है इस साइड में, लेकिन इस तरह के जो पतले पतले ये होते हैं वो आसानी से पहुँच जाते हैं। और यहाँ मैंने देखिए अब ले लिया है एक कांटा और इससे भी मैं इसको साफ़ कर लेती हूँ। तो आप इस तरह से मिक्सी के अंदर की साइड को भी साफ़ करिएगा, आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। और इससे देखिए हमारी मिक्सी क्या है तो जल्दी से ख़राब नहीं होगी और लंबे टाइम तक हम इसको यूज़ कर पाएंगे। अगर हम अंदर से इसको साफ़ नहीं करेंगे तो ये क्या है कि जो चक्री होती है मतलब घूमने का, वो क्या होता है टाइट हो जाता है, इससे मिक्सी जल्दी ख़राब होती है। तो इस बात का भी आप पूरा ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हो देखिए मिक्सी अंदर की साइड में कितना बढ़िया तरीके से साफ़ हो चुकी है। तो है ना बहुत ही यूज़फुल तरीका। आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ हमारा यूज़फुल टिप्स होगा देखिए बेसन को लेकर। तो जब भी हम कढ़ी बनाते हैं, ढोकला बनाते हैं, तो हम क्या करते हैं बेसन को देखिए या तो चम्मच से लेते हैं या फिर कटोरी से या फिर हम लेते हैं हाथ से। इससे हमारा दुगुना काम फैल जाता है। चम्मच से या फिर कटोरी से लेते हैं तो होता क्या है कि वो हमें साफ़ करना पड़ता है, इसलिए हमें टाइम भी ज़्यादा लगता है। अगर हम हाथ से लेते हैं तो हमारे हाथों से बेसन गिर जाता है और फिर हमें उसकी सफाई करनी पड़ती है।
तो ये जो रोल है, यहाँ मैं देखिए ढोकला बना रही हूँ, तो ये जो घोटनी है, आप इसको क्या बोलते हो कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे यहाँ पर इसको घोटनी बोलते हैं। तो देखिए हम इस घोटनी का यूज़ करेंगे और जितना भी हमें बेसन चाहिए होगा हम इस तरह से घुमाएंगे तो आसानी से बेसन आ जाता है। इससे देखिए ना तो बेसन गिरेगा, ना ही क्या है कि कोई एक्स्ट्रा बर्तन साफ़ करने की ज़रूरत होगी। तो कितना बढ़िया तरीका है, आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला मेरा टिप होगा, देखिए जब भी हम बिंदी खरीदते हैं तो आज आजकल इस तरह की डिब्बी में आती हैं ये बिंदियाँ, तो हमारे पास अक्सर ये खाली होने के बाद हम क्या करते हैं, इसको फेंक देते हैं। तो चलिए आज मैं आपको एक छोटा सा तरीका बताती हूँ इसको यूज़ करने का। होता क्या है, हमारे पास देखिए छोटे छोटे बहुत से ऐसे सामान होते हैं, जैसे कि रबर होते हैं, इयरिंग्स होते हैं, या फिर जो हुक होते हैं हम ब्लाउज के लगाते हैं, बटन होते हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं वो हम इसमें डाल के रख सकते हैं। तो कितना बढ़िया तरीका है, देखिए इससे हमारे पैसे भी बचेंगे और ये जो सामान है इसका भी हम यूज़ कर पाएंगे। तो आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला मेरा यूज़फुल टिप्स होगा, देखिए चूड़ियाँ हमारे अक्सर बहुत सी पड़ी होती है और कभी-कभार क्या होता है कि चूड़ी टूट जाती है, मतलब इस एक साइड से निकल जाती है, तो हम इसको फेंक देते हैं। तो चलिए इस टूटी हुई चूड़ी का भी हम यूज़ करना बताते हैं। आपको क्या करना है कि जितनी भी चूड़ियाँ हैं आप एक ही चूड़ी में सारी चूड़ियों को डाल सकते हो। तो यहाँ देखिए ये टूटी हुई चूड़ी है, तो इसमें मैं क्या करूँगी, ये जो मेरे पास चूड़ियाँ हैं वो मैं हैंग करके रख दूँगी। तो फ्रेंड्स ये छोटे-छोटे तरीके हैं लेकिन बहुत ही काम के हैं, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं आपसे आपकी जो काम आने वाली टिप्स हो वो मिस ना हो जाए। या और फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको सबसे यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care, thank you for watching.